Welcome to the Gurukulprep Daily Podcast on July 3rd. Daily update एक महत्वपूर्ण दिन। अंतर्राष्ट्रीय Plastic Bag मुक्त दिवस तीन जुलाई। अंतर्राष्ट्रीय Plastic Bag मुक्त दिवस हर साल तीन जुलाई को मनाया जाता है। यह दिन plastic प्रदूषण के लिए शून्य सहिष्णुता दृष्टिकोण को बढ़ावा देने और plastic कचरे के पुनर्चक्रण और खाद बनाने के महत्व को बढ़ावा देने के लिए समर्पित है। 1960 के दशक में स्वीडिश कंपनी Celloplast ने one piece polyethylene shopping bag का पेटेंट कराया, जिसने शीघ्र ही यूरोप में कपड़े और plastic का स्थान ले लिया। आज plastic से मुक्त होने के आंदोलन के हिस्से के रूप में लगभग 1500 संगठनों द्वारा अंतर्राष्ट्रीय Plastic Bag मुक्त दिवस मनाया जाता है। यह आंदोलन plastic प्रदूषण संकट का समाधान खोजने और मनुष्यों, पर्यावरण और वन्य जीवों के लिए ग्रह को सुरक्षित बनाने के लिए प्रतिबद्ध है। Daily update दो Banking. RBI ASEAN तेजी से सीमा पार खुदरा भुगतान के लिए मंच बनाएंगे। भारतीय रिजर्व बैंक और ASEAN देशों ने तत्काल सीमा पार खुदरा भुगतान की सुविधा के लिए एक मंच बनाने का फैसला किया है। मंच के 2026 तक लाइव होने की उम्मीद है। एक बयान में RBI ने कहा कि वह घरेलू fast payment system FPS को इंटरलिंक करके तत्काल सीमा पार खुदरा भुगतान को सक्षम करने के लिए एक बहुपक्षीय अंतर्राष्ट्रीय पहल Project Nexus में शामिल हो गया है। Bank for International Settlements BIS के इनोवेशन हब द्वारा संकल्पित Nexus का उद्देश्य चार ASEAN देशों मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड और भारत के एफपीएस को जोड़ना है, जो इस मंच के संस्थापक सदस्य और पहले प्रस्तावक देश होंगे। Daily Update तीन पुस्तकें। Kerala Bhasha संस्थान Yesudas Sagarasangeetham पुस्तक का शुभारंभ करेगा। Kerala Bhasha संस्थान G B Harindranath की एक व्यापक पुस्तक Yesudas Sagarasangeetham का विमोचन करने के लिए तैयार है, जो K J Yesudas के जीवन और संगीत का जश्न मनाती है, जिन्होंने साढ़े छह दशकों से मलयाली लोगों को मंत्रमुग्ध किया है। यह कार्यक्रम तीन जुलाई को Vyloppilli Samskrithi Bhavan, कूथम्बलम में होगा। Yesudas Sagarasangeetham एक अकादमिक पुस्तक है जिसमें पचपन से अधिक लेख और रंगीन तस्वीरें हैं।
इसमें एक क्यूआर कोड भी है, जो पाठकों को कलाकार के गाने सुनने की अनुमति देता है। Kerala Bhasha Sansthan के निदेशक सत्यन एम इस कार्यक्रम की अध्यक्षता करेंगे। बिक्री विभाग के सहायक निदेशक एन जयकृष्णन स्वागत भाषण देंगे। Daily Update 4 अर्थव्यवस्था। जून 2024 में जीएसटी संग्रह विकास दर घटकर 7.7% हुई। अधिकारियों द्वारा अनौपचारिक रूप से साझा किए गए नंबरों के अनुसार भारत के सकल माल और सेवा कर जीएसटी संग्रह में वृद्धि जून में तीन साल के निचले स्तर पर धीमी हो गई, जिसमें राजस्व लगभग 7.74% बढ़कर लगभग 1.74 lakh crore रुपए हो गया, जो एक साल पहले की अवधि में एकत्र किया गया था। वित्त मंत्रालय, जो आम तौर पर हर महीने की पहली तारीख को मासिक जीएसटी राजस्व संग्रह जारी करता है, जिसमें राज्यवार संग्रह के रुझान और घरेलू लेन देन और आयात से एकत्र राजस्व के बारे में विवरण शामिल है, ने प्रेस में जाने के समय तक जून की अप्रत्यक्ष कर प्राप्तियों पर आधिकारिक तौर पर कोई बयान जारी नहीं किया था। Daily Update 5 अंतर्राष्ट्रीय। जापान ने नए बैंकनोटों में होलोग्राफिक तकनीक पेश की। जापान 3 जुलाई को नए बैंकनोट जारी करना शुरू कर देगा। स्थानीय मीडिया ने बताया कि यह अत्याधुनिक होलोग्राफी का दुनिया का पहला उपयोग है, जो ऐतिहासिक व्यक्तित्वों के चित्रों को 3D में घुमाता हुआ दिखाई देता है। यह नई तकनीक दृष्टिबाधित लोगों को यह महसूस करने और समझने की अनुमति देगी कि उनके पास कौन सा बैंक नोट है। पिछली बार जापान ने 20 साल पहले अपने बैंक नोटों को फिर से डिजाइन किया था। चूंकि देश ने 1885 में अपना पहला बैंक नोट जारी किया था, तब से अब तक तिरपन प्रकार के नोट छापे गए हैं। नए बैंकनोटों में येन दस हजार, येन पाँच हजार और येन एक हजार शामिल होंगे। Daily Update 6 विविध। एयर इंडिया अमरावती में दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा उड़ान प्रशिक्षण स्कूल स्थापित करेगी। एयर इंडिया विदर्भ क्षेत्र के अमरावती में दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा उड़ान प्रशिक्षण संगठन एफटीओ स्थापित करेगा। यह एफटीओ भारत में उपलब्ध पायलट प्रशिक्षण क्षमता को मजबूत करेगा। अमरावती हवाई अड्डे के रनवे का हाल ही में राज्य के स्वामित्व वाली महाराष्ट्र एयरपोर्ट डेवलपमेंट कंपनी द्वारा विस्तार किया गया था। बेलोरा हवाई अड्डे में बुनियादी ढांचे को हाल ही में अपग्रेड किया गया था और अब इसमें इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग और नाइट लैंडिंग सिस्टम है।
फ्लाइंग स्कूल 2026 के मध्य तक चालू हो जाएगा और हर साल 180 वाणिज्यिक पायलट पास होंगे। Daily Update 7 शिखर सम्मेलन और सम्मेलन। विदेश मंत्री एस जयशंकर एससीओ शिखर सम्मेलन में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व करेंगे। विदेश मंत्री एस जयशंकर शंघाई सहयोग संगठन एससीओ शिखर सम्मेलन में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व करेंगे, जिसमें बहुपक्षीय सहयोग के लिए एक मार्ग तैयार करने और अफगानिस्तान की स्थिति जैसे क्षेत्रीय मुद्दों पर चर्चा होने की उम्मीद है। एससीओ परिषद के राष्ट्राध्यक्षों की चौबीसवीं बैठक या एससीओ शिखर सम्मेलन 4 जुलाई को अस्ताना में कजाकिस्तान द्वारा आयोजित किया जाएगा। अधिकारियों ने कहा है कि प्रधानमंत्री का संसद के मौजूदा सत्र में व्यस्तता, जो 3 जुलाई को समाप्त होने वाला है, शिखर सम्मेलन में शामिल नहीं होने के उनके फैसले का मुख्य कारण था। Daily Update 8 रैंक और रिपोर्ट। भारत जीवों की पूरी सूची तैयार करने वाला पहला राष्ट्र बन गया है। भारत ने एक लाख चार हजार पाँच सौ इकसठ प्रजातियों को कवर करते हुए अपने पूरे जीवों की एक व्यापक चेकलिस्ट तैयार करके इतिहास रच दिया है। यह उपलब्धि हासिल करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव द्वारा कोलकाता में zoological survey of India ZSI के 109वें स्थापना दिवस के अवसर पर fauna of India checklist portal launch किया गया था। यह प्रक्षेपण जैव विविधता प्रलेखन में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है, जिसने भारत को इस क्षेत्र में वैश्विक नेता के रूप में स्थापित किया है। पर्यावरण मंत्री ने कहा कि चेकलिस्ट वर्गीकरण विज्ञानियों, शोधकर्ताओं, शिक्षाविदों, संरक्षण प्रबंधकों और नीति निर्माताओं के लिए एक अमूल्य संदर्भ के रूप में काम करेगी। Daily Update 9 विज्ञान और प्रौद्योगिकी। सेरा और ब्लू ओरिजिन ने मानव अंतरिक्ष यान कार्यक्रम के लिए भारत को भागीदार राष्ट्र के रूप में घोषित किया। अमेरिका स्थित space exploration and research agency SERA ने जेफ बेजोस की space tech firm Blue Origin के साथ मिलकर घोषणा की है कि जिन देशों ने अंतरिक्ष में बहुत कम या कोई अंतरिक्ष यात्री नहीं भेजे हैं, उनके लिए अपने मानव अंतरिक्ष यान कार्यक्रम में भारत एक साझेदार राष्ट्र होगा। सेरा दुनिया भर के नागरिकों को ब्लू ओरिजिन के reusable suborbital rocket New Shepard के भविष्य के मिशन पर छह सीटों की पेशकश करेगा। सेरा ने कहा कि न्यू शेपर्ड चयनित अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष की अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त सीमा कार्मन लाइन 100 किलोमीटर से 11 मिनट की यात्रा पर ले जाएगा। Daily Update 10 banking. एसबीआई ने एमएसएमई सहज 15 मिनट ऑनलाइन ऋण समाधान लॉन्च किया।
पीएसयू ऋणदाता भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई ने एमएसएमई के चालान वित्त पोषण के लिए एक वेब आधारित डिजिटल व्यापार ऋण समाधान का अनावरण किया है, जिसका उद्देश्य एमएसएमई ऋणों को तेजी से टर्नअराउंड समय के साथ सुविधाजनक बनाना है। MSME Sahaj end to end digital invoice financing नाम का समाधान विकसित किया गया है, जो बिना किसी मानवीय हस्तक्षेप के 15 मिनट के भीतर स्वीकृत ऋण को लागू करने, दस्तावेजीकरण और वितरण से लेकर समाधान प्रदान करेगा। एक विज्ञप्ति के अनुसार नियत तारीख पर ऋण का बंद होना भी स्वचालित है और सिस्टम द्वारा ही किया जाता है।